जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इन दिनों हैशटैग me too का दौर सा चल रहा है। जी हाँ, tanushree dutta के एलिगेशंस जो कि उन्होंने nana patekar पर लगाए, उसके बाद से ही मानो बॉलीवुड इंडस्ट्री हो या फिर मीडिया हो या फिर कोई नॉर्मल ह्यूमन बीइंग क्यों ना हो, इसको लेकर काफी ज्यादा सीरियस होते हुए नजर आ रहा है। जी हाँ, अगर आप सेक्सुअली हैरेस्ड हुए हैं किसी के थ्रू या फिर किसी के किसी ने आपको करा है तो आप हैशटैग me too करके अपनी बात को जाहिर कर सकते हैं और अपनी आइडेंटिटी को भी हाइड करके अपनी बात बता सकते हैं। आपको बता दें कि इस लिस्ट में अब एक और नाम शामिल हो गया। जी हाँ, बॉलीवुड के फेमस डायरेक्टर sajid khan भी हैशटैग me too campaign की चपेट में आ गए हैं। साजिद पर लगे आरोपों के बाद उन्हें चारों तरफ से घेर लिया गया है। हम आपको बता दें कि कुछ वुमेन्स ने sajid khan पर बदसलूकी के इल्जाम लगाए हैं। साजिद पर लगे आरोपों के बाद उन्हें तुरंत फिल्म houseful four के मेकर्स ने फिल्म के निर्देशन से हटा दिया। साजिद के साथ साथ इस मामले पर अब उनके फैमिली मेंबर्स ने भी अपने रिएक्शन देना शुरू कर दिया। सबसे बड़ी बात, अभी हाल ही में साजिद की बहन farah khan ने इसे अपने परिवार की सबसे दुख की घड़ी बताया है। फराह ने अपने ट्विटर अकाउंट से एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है, ये समय उनके परिवार के लिए काफी परेशानियों भरा है और उन्हें और उनके परिवार को एक बेहद गंभीर टॉपिक से जूझना पड़ रहा है। अगर उनके भाई ने ऐसा कोई व्यवहार किया है तो उसे काफी प्रायश्चित करना होगा और वो किसी भी स्थिति में ऐसे व्यवहार का समर्थन नहीं करती हैं, यानी कि उनका साथ नहीं देती हैं। वो पूरी तरह से उन वुमेन्स के साथ खड़ी हैं जो पीड़ित है और इससे ये लगता है कि दोनों भाई बहन के रिश्ते के बीच दरार सी पड़ती हुई नजर आ रही है। Next nine Life से हिमांशी की रिपोर्ट।